आज के लेक्चर के तो तीन पार्ट्स होंगे ना एक तो जो नॉर्मल हमारे दो पार्ट्स अप्लोड होते हैं उनलाइन में और एक 20-25 मिनट के लिए एक्स्ट्रा बुलाए जाएगा अच्छा जी अब यह ऑनलाइन वाले हज़रात को गवा बनाकर इनको मुबाइल में वापिस का रहा हूं कैसा गुजरा दें सची सची बताना बेहतरीम ने मैंने पहले सबने कुछ पताया वा आपको थोड़ा फील हो रहा था कुछ तो कैसे कवर अब करते थे झालें जी माशयलाब तो किताब है आपके पास है पास फेपर पृस्टर नंबर पंद्रह भाई वो ग्रुप्स में भी मैसेज करवादो किताब का वैसे तो वो स्यादा बच्चे तेज हैं उनको हमारे से पहले पता चल जाता है और ये भी पता करवादो किस किस शहर में कब कब अवेलेबल होगी ये भी जरा करके ना एक पोस्ट बनवादो क्यों में पंद्राँ, क्यों स्टाइक, क्यों स्टाइक, पंद्राँ, अच्छा त्राइक, ट्राइक का लेगा, ट्रहादो एक प्रिट्रेंस बेवें, cost and net realizable value बातें बात में कर लेना या cost and net realizable value क्या चीज है और ये क्या हमने बहस की थी ये IS2 को इससे आप mix up न करें अगर आप plant बना रहे हैं कोई plant बना रहे हैं तो plant के बनाने के लिए आपने plant से कोई sample produce किया आप plant बना रहे हैं आपने plant बनाने के लिए कोई sample produce किये कि plant से मैंने जो है वो कोई चीज बनानी है मिसाल के तौर पर plant से दवाईया बनानी है तो आपने sample के तौर पर दवाईया बनाई तो अगर आपने sample के तौर पर दवाईया बनाई तो वो दवाईंब आपकी बनी मिसाल के तो ़रो पे चालेस रुपई की और आप ने इनको बाजार में सेल कर दिया पंदरा रुपई का क्योंके सैंपल था, तजर्मा रुरा था भी लोगों के जिन्दा रहते हैं या मरते हैं तो 15 रुपे की आपने बेच दी तो मैंने यह कहा था आपको के आप एक planet बना रहे हैं बनाने में जो sample आपने बनाए उस sample को अपने asset की cost में डालने है यहनी 40 का आपका outflow हुआ 15 का आपका inflow हुआ तो इस कितने रुपे को? 25 रुपे को आपने asset की cost में add करना है similarly आप कोई intangible बना रहे हैं आप कोई formula बना रहे हैं आप कोई design बना रहे हैं तो उस formula की base पर आपने sample के तोर पे कुछ बोतलें बनाई तो जो sample के तोर पे बोतलें बनाई वो 40 रुपे की बनी और वो सेम्पल के तो रुपे बोतले बिकी पंद्राव रुपे की सेम्पल के नाम से बिकी ये वो इन्वेंटरी नहीं है जो आई एस टू वली है या फॉर सेल नहीं है ये इन्वेंटरी या आपने सरफ सेम्पल बेचे सस्ते दामो तो सेम्पल की कास्ट से मुराद क्या है कि सेम्पल बनाने में कितना खर्चा आया और सेम्पल की सेल से क्या मुराद है सेम्पल बनाके कितने बेच के पैसे आए इसको IS2 डील नहीं करता यह जो सेम्पल बन रहे हैं सेम्पल को IS16 या IS38 डील करेगा और ये कहेगा कि जितना भी net खर्चा हुआ net खर्चा 25 that will be a part of cost of asset इसको asset के cost का पार्ट बनाया जाएगा ओके सवाल में अभी मैं सारी सारी बातें करता हैं तरह सवाल पूरा करा लो फिर सवाल लेता हूँ यह जो अपर वाले खर्चें हैं इनके लावा DL has also incur directly attributable salaries and overheads of 5 million and 1.5 million salaries क्या होंगी वो जो वाइट कोट वाले बंदें उनकी तनखाहें और overheads क्या होंगे वहाँ पे जो बिजली इस्तमाल हो रही है और बाकी चीजें इस्तमाल हो रही है या कोई lab की building का कराया जो भी चीजें है salaries और overheads उन्हों ने incur किये 5 और 1.5 million के respectively in each month हर महीने तो ये पर मन्थ amount है ये total amount है इसको किसी से divide नहीं करना आपने ये 9 महीने या 10 महीने या 12 महीने की amount नहीं है it is not a total amount it is already per month ये per month amount है over the development period of a और ये जतना अरसा development चलती रही है उतना अरसा ये खर्चा होता रहा है अगर यकम अपरल को recording criteria पूरा हो गया तो यकम अपरल से पहले recording criteria पूरा नहीं था और वो जो चीजें आपने बाजार में बेचनी है sample वाली नहीं जो चीजें आपने रियली बाजार में बेचनी हैं, उनको अब बनाके बेचना शुरू कर चुके हैं, किस महीने में? यह कम नुमबर अब सवाल के अंदर तीन डेट्स क्रिटिकल हैं, जहां से हमने पता चलाना है कि लैब, खुली कब लैब बन कब हुई, यह तो हमारी बाटर लाइन हो जागी, और इन दोनों के दर्मियान, अब मेरा हाथ कोई नहीं है, तीसरा तो मैं मूल आ रहा हूँ, इन दोनों के दर्मियान, कोई एक स्टेज आई होगी, जिस स्टेज पे आपकी कौन सी वाली डवेलपमेंट शुरू हो अच्छी वाली डवेलपमेंट शुरू हो हुई, वह यहाँभी हो सकती है, वह फेज यहाँभी हो किसी भी जगहा पे हो सकती है, तो लैब खलने और लैब बंद करने की तारीख को पहले हम हाईलर्ट करTए हैं, फिर हम देखते हैं अच्छी वालीपमेंट कब शुरू हु हůई है प्रॉऩेक्ट की कमर्शल प्रोडक्शं फैक्टरी में शुरू होगी तो फैक्टरी को हैंड ॉवर कर दिया था आर इंड डेपाट्मेंट नह इकमवड को तो न ओ development start कब हुई development start हुई ये key dates हैं सवाल में important यकम January 20 को अच्छा development end होने विले date ना आपने सुरू सा नीचा करके लिखा करनी है क्योंकि इन दोनों के दर्म्यान में एक date आया करेगी जिससें से अच्छी वले development शुरू हो जागी development end कब हुई यकम November 2020 को यकम November 2020 को recording criteria कब पूरा हुआ यकम April को तो recording criteria met जिससे अच्छी वले development शुरू हुई किस इन पूरा हुआ यकम April 20 को अच्छा अब January, February, March में होने वाले खर्चों को हम expense out करेंगे और April, May, June, July, August, September, October साथ महीने साथ महीने साथ महीने के खर्चों को हम capitalize करेंगे but depending upon the nature of खर्चा अन्य वाँ खर्चों को capitalize नहीं करेंगे कि advertisement भी capitalize की हो staff training भी capitalize की हो ठीक है? advertisement भी capitalize नहीं कभी capitalize नहीं होती September, October, साथ महीने साथ महीने के खर्चों को क्या करेंगे? capitalize करेंगे आप जड़ा देखते हैं कि ये जो खर्चे हैं ये खर्चे तीन जमा साथ दस महीने के हैं या हर महीने का खर्चा अलग अलग दे रहे जल्दी बताएं हर महीने का खर्चा अलग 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 दे रहे आप बताएं जनवरी के अंदर क्या चली? research चली अब बता दें इसको मैंने क्या करना है? expense out फर्वरी मार्च फर्वरी मार्च ये सवाल ज्यादा अच्छा है हर महीने का खर्चा अलग अलग बता रहा है फर्वरी मार्च में क्या चली डवेलपमेंट फर्वरी मार्च में क्या चली लेकिन फर्वरी मार्च में recording criteria पूरा इसको आप working में लिख सकते हैं पेपर में शुरू में कि इस दिन ये हुआ इस दिन ये हुआ अच्छा फर्वरी मार्च में development criteria पूरा इसलिए इसको भी कहां डाल दें expense में एपरिल में जून जुलाई क्या बना पाइलेट प्लांट पाइलेट प्लांट कीन activities में फॉल करते हैं development में एपरिल में जून जुलाई ओ लकीली ये एपरिल में जून जुलाई ही सारा हमारा relevant है और अगर ये यकम में को हुआ होता तो फिर ऐसी सूरत में ये खर्चा चार महीने का होता इस चालिस को हम चार से डिवाइड करते और फिर अगर यकम में को recording criteria meet हुआ होता तो फिर तीन महीने से multiply कर दे लेकिन now we are very lucky कि pilot plant की सारी की सारी phase already fall under the good development that's why this 40 will be capitalized इसके बाद register कराने की जो fees है वो भी capitalized होगी अच्छा सेंपल बनाए अगर सेप्तमबर अक्तूबर में सेंपल बनाए थोड़ सी अपनी vision broad करें चीजों का इसका मतलब है हमें पता चला कि सेंपल भी lab के अंदर बन्दों को रख के ही हम बनवा रहे हैं कि यार तुम ये सेंपल बनाओ चीजों के तो अगस सेप्तमबर अक्तूबर में सेंपल बनाए क्या ये inventory है या सेंपल है सेंपल हैं तो ये नहीं कहना के ये इनकी cost है और ये इनकी अनर भी है दोनों में से lower उठा लूँ IS 2 will not deal it डbylopment अभी चल रही है अगर डbylopment चल रही है तो IS 2 डील करता है फाक्टरी में जो या उनिट्स बने हैं उनसे ये तो अभी क्या चल रही है डbylopment तो डbylopment फेज में सेंपल बनाए सेंपल बना कर कितने पैसे खर्च किये Sample بنانے پہ کتने پیسے خرچ कियے Expenditures have been incurred Sample بنانے پہ کتنے پیسے خرچ کیے 34 अصل में लिखा होना चाहिए था Sample की sale value या realizable value अब Sample सस्ते दामों बिकेगा इसकी realizable value 20 है लेकिन Net का लफस उसने इसलिए لिखा है कि ऐसा हो सकता है सेंपल 21 रुपे के बिकें और एक रुपे कोई बेचने का खर्चा आजाए सेलिंग कॉस्ट, एडवर्टिस्मेंट कॉस्ट यह को इस चिसम का खर्चा हो कॉस्ट तू सेल जिसे आप कहते हैं इसलिए उसने लिखा वरना यह वो सेल प्राइस है जिसको थोड़ी दिर पहले हमने डिसकस किया था तो सेंपल बनाने पर खर्चा कितना आया एकस्पेंडिचर हैव बिन इंकर्ड कितना 32 और सेंपल के एगेंस्ट रियलाइज कितना होगा तो सेंपल बनाने पर हमने 32 का खर्चा किया शुकर है कोई थोड़ा बोता 20 रुपे रेकावर हो गया तो नेट कितने रुपे बचे 12 रुपे इस 12 रुपे को हम एसेट की कास्ट में क्या कर देंगे एड कर देंगे ये अच्छी वाली डिवलिप्मेंट फेजी चल रही है अभी अच्छा उसके बाद अक्तूबर नवंबर दिसंबर के महीने में ब्रैंड बिल्डिंग कास्ट हुई ब्रैंड खुद बनाना इंटेंजेबल तो है ही नहीं इसलिए इस बहस से बाहर निकल जाएं कि ये अच्छी वाली डिवलिप्मेंट फेज है बुरी वली डिवलिप्मेंट फेज है ब्रैंड बिल्डिंग तो सालहा साल चलती रहती है और अगर आप अपना ब्रैंड बिल्ड कर रहे हैं बिल्डिंग का मतलब ही अपना ब्रैंड बिल्ड कर रहे हैं तो वो हमेशा क्या होगा एक्सपेंस आउट कि साइंसदारों की तंखाये कहां गई ही इसका मतलब है तुम लोग सिरफ मैटीरियल ये बना रहे हो PLANT ही बना रहे हो तो साइंसदानों कोई तंखाय नि दे रहे तुम्हारा कुन सा प्रोजेक्ट है जो रुबोट से चल रहा है उन्होंने का रुबोट से नहीं चल रहा, वो हम मानते हैं अब वो लैब के अंदर कुछ और खर्चे बच गए थे, वो उसने का वो दरह मैं बताता हूं DL has also, इसका मतलब है ये तो हुए ही हुए इसका मतलब है ये वाली figures उपर include नहीं है DL has also incur directly attributable salaries and overheads of rupees 5 million and 1.5 million salaries से मराद उनकी तनखाहे, 1.5 million overhead से मराद उस factory के अंदर होने वाले खर्चे in each month over the development period of new product ये खर्चे 10 महीने हुए है ये खर्चे 10 महीने हुए है in each month over the development period it is development period हर महीने ये खर्चा हुआ है और 10 महीने तक ये खर्चा होता रहा है the development period is this one हाँ एक बात मैं थोड़ सी मानता हूँ सवाल में गलती आना निकालना बैठ जाईएगा जनवरी में research चलती रही है लेकिन उसने जब सवाल शुरू किया तो उसने development काई नाम दे दिया इसलिए कोई सवाल में गलती ना निकाल लिएगा ये research क्यों तुमने लिखी हुए यहाँ पे तो development phase के अंदर आपकी per month की figures given है अब one by one चलते हैं और देखते हैं किन किन चीज़ों को हमने capitalize करना है तो सबसे पहले जब हम cost निकालने के side पे आएंगे तो cost किसकी है जी पाइलट प्लांट की कितनी पाइलट प्लांट की 40 इसके बाद fees to register कितनी 15 इसके बाद cost of samples 32 माइनस 20 12 इसको expense में डालना है आगे salaries और overheads अगर 10 से multiply कर दूँँगा इन figures को तो ये total 10 महीने के निकल आएंगी जिसमें फिर मुझे 3 महीने की बुरी और 7 महीने के इच्छे लग-लग करनी पड़ेंगी तो शुकर है ये already each month लिखा हुए तो इसलिए इसको एक दफा multiply कर दूँग एप्रेल में जूम, जुलाई, गस, सप्तमबर, अक्तूबर और नवंबर से तो salaries, the 7 महीने से multiply कर दें, direct, मैंने क्या बोलें, ओ स्वरी, मैंने 7 महीने से multiply कर दें, अच्छा salary बोलें, 5 into 7 months, 35, और overheads बोलें, 1.5 into 7 months, 10.5, जिनलों के बस किताब नहीं है, वो तो स्वीर खेंच लीजेगा, अब तो आज फिर सारी discussion ही, जी जवाब, 10.5, 11, 2.5, कितना लोगों नहीं यही कल घर में निका ली थी, हाथ करा करके बताएं, अच्छा जी, सवाल के requirement देख लेते हैं, क्या आए? भाई, आप भी आज आए हो पहले दे, आप आखर में जो बैठे हो, आज आए हो पहले दे, किता रहे पिछले दिनों में? क्या? क्या करना था घर में? तो दो दिन बाद घर वले भी पूछना बंद कर देते हैं, दो दिन ही प्रोटोकोल वाला खाना मिलता है न, उसके बाद तो बस नॉर्मल, जरूरी खान था, फिर, वेसे ही, कंप्यूट दा कॉस्ट अफ न्यू प्रोड़ फिनिशल मेईरमेंट, इनिशल मेईरमेंट होती है, जिस वकद आपने असर खरीदा, आज़सो डिसकस दे रीजन्स, फोर इग्नोरिंग एनी आफ दा अबव एक्स्पेंडिचर इन यूर, कंप्यूटेशन, चलें जी रीज सोला को इग्नोर किये, और पांच का तीन महीने, जनवरी, फरवरी, मार्च, और डेड़ के तीन महीने, इन सब को हमने क्या किये, तो लिखना शुरू करते हैं इग्नोर करने की रीजन्स, Evaluation of possible alternatives, is an example of research expense, बाकी फिक्राइ सवाल से उठा लें, therefore it is ignored in computation of cost, therefore it is ignored in computation of cost, आने या रुजाना आया करने, तजर्वा ना करें C.A. के साथ, प्लीज आई कैप पर तजर्वे ना करें, अच्छा, आगे चलें, अच्छा, दो, दो लो, सो, दो, T-H-O-U-G-H, अच्छा, अग्ली आई लें लें लें, दो, pre-production prototype, is an example of development, दो, pre-production prototype, is an example of development, आगे यही से फिकर रहा हुठाएं, but still ignored in computation of cost, but still ignored in computation of cost, आगे सवाल से फिकर रहा हुठाएं, इदर से देखें, because recording criteria was not met till यका मैप्रल, सवाल से फिकर रहा हुठाएं, because recording criteria was not met till यका मैप्रल, बच्पन में उस्तानिया कहती थी थी न, सवाल के अंदर ही जवाब चुपा हुठाओ है, मेड़म आपको पता चल रहा है, हमें कि नियन दर आ रहा, आच्छा, आगे चलें, Sola, brand-building cost is an internally generated brand, so it is not capitalized, yeah, so it is not, it is ignored in competition of cost. brand building cost क्या लिखवाय था is an internally generated brand therefore it is ignored in the computation of cost this is selling cost मैं यही कहता है इसको खेंच थान के advertisement cost भी कहा जा सकता है आप कह सकते हो advertisement cost brand building में यही होता है आगे चलें आफरी बात salaries amounting to 15 million अचा amounts ना पिछले वाले में भी लिख दीजेगा घर जाके इधर भी इधर amounts लिखवारों में आफरी में salaries amounting to 15 million अब bracket में लिखें 5 into 3 and overheads amounting to 4.5 million 1.5 into 3 are incurred in January to March और नहीं research नहीं बिल्कुल नहीं तो 2 मीन दो development भी चलती रिये और incurred from January to March January to March इस अर्से में चलियें और incurred from January to March when recording criteria was not met are incurred from January to March when recording criteria was not met आगे फिर वह लिख दें, therefore these are ignored in computation of cost therefore these are ignored in computation of cost सब्सक्राइब कर दो हां बट जब तक रिसर्च चलेगी और बुरी वाली डवेलपमेंट तब तक एक्सपेंस ही होता रहेगा क्या चीज़ नहीं प्रॉडक्ट से मुराद है न्यू प्रॉडक्ट न्यू डिजाइन न्यू फॉर्मूला अच्छा कल वले सवाल में वो मुझे बता दे हैंगर टेक्स रिफंडेवल लिखा होता या हम जियूम करते रिफंडेवल है तो इंट्री क्या होती फिर यह मुत्रमा अब इसकी एंट्री फिर ऐसे बनती अब मैं पेज 247 पर लिख रहा हूं इफ आई एजियूम सेल्स टेक्स इस रिफंडेवल इफ आई एजियूम सेल्स टेक्स इस रिफंडेवल तुम्हें कैसे कॉस्ट निकालता नए सॉफ्ट्वियर की एक सो पंद्रा में पंद्रा परसेंट सेल्स टेक्स पड़ा है इसका तरीका ये नहीं होता के इसमें सेल्स टेक्स मैं पंद्रा परसेंट करके निकालूं इसमें पंद्रा परसेंट लगाकर सेल्स टेक्स निकलेगा इसमें पंद्रा परसेंट सेल्स टेक्स पड़ा है यान inclusive of sales tax, it includes sales tax, ये 115% पर पड़ी है, और unluckily ये rupees in million भी 115 ही है, बहुत अजीव सी बात है, rupees in million भी 115 ही है, बहराल, 115% पर पड़ी है, it includes sales tax, तो इससे sales tax निकालने का तरीका ये होगा, या इससे sales tax निकालने या product की price निकालने, it's up to you, इसमें sales tax कैसे निकलेगा, 115 रुपीज है, रुपीज हैं ये, 115, divided by 115% multiplied by 15, तो sales tax निकलाएगा, ये sales tax refundable है, यानि receivable, ये sales tax क्या है, receivable, total कितना, 15 ये हो गया, अच्छा जी, software की cost में कितना जाएगा, अब 115 टोटल था, 15 चला गया इदर, तो बाकी, so, so किदर चला जाएगा, software की cost में, दो किदर चला जाएगा, expenses में, training का, ये कर रहे हैं न हम, so, और 15, so को क्या, अगर resume करो refundable है, so का क्या बुक करेंगे, capitalize करेंगे, so को, 5 रुपे को, capitalize 2 रुपे को, और इसका receivable बुक करेंगे, current assets के अंदर, चलें जी, 100 में क्या डाल दूँ, 2, 2 या 5, 5 रुपे, कितना हो गया, 105, और training को कहा डालूँ, expense में, कितना होगी, 2, ये किसी को पता, double entry बन रही है, debit side पूरी होगी है, अच्छा, अब credit, cash, 1, double, 2, ये double entry पूरी होगी, तो अब intangible के note में कितनी cost जाती, 105, लेकिन कल हम कितनी लेके गए थे, वजा, हमने assume किया था, sales tax क्या आए, आज के assume कर रहे हैं, refundable, अच्छा था, अच्छा ये अच्छा, आज अच्छा अच्छा था, अच्छा क्या आग्यले, अच्छा जी आज हमने आप दो कंसेप्स करने हैं, बलके तीन, एक हम करेंगे exchange of assets एक हम करेंगे government grant और तीसरी चीज़ हम करेंगे amortization और impairment की discussion तो let's start शुरू में आजें किताब लेली भी आप लोगों ने government grant निकालें page 605 page 205 अब वो हज़रात मतवज़े हो जाएं जिनका आज फस्डे है दुनिया में पहली दफ़ा आएं दुनिया में पहली दफ़ा आरे पिर तो रो रहे होते न अच्छा तो वैसे तो क्लास में पहली दफ़ा आने वे भी रोना चाहिए इनको खड़े हो जो तरह रो के दिखाओ थोड़ा सा ब्लू शर्ट अच्छा तो अब जो हम डिसक्रिशन करने लगे हैं उसका पहले की दिसक्रिशन से कोई तालुक नहीं है इसलिए बड़े रिलाक्स होके साथ वले की तरह कंदे चोड़े करके बैठ जाएं अच्छा अब फाइफोर वेटेड एवरिज क्या है फाइफोर वेटेड एवरिज क्या है अकाउंटिंग पॉलिसी है अकाउंटिंग हमारे पास चॉइस होती है क्या चॉइस होती है चाहे हम फाइफोर यूज कर लें चाहे वेटेड एवरिज यूज कर लें और बताएं और और कौनसी कहां चॉइस अविलेबल है हमें और कहां चॉइस अविलेबल है स्ट्रेट लाइन मेथड रो डबली डीवी मेथड में हमें चॉइस अवेलेबल है यह आपने ब्लंडर मारा है बिलकुल चॉइस अवेलेबल नहीं है आपने देखना होता है कि एसेट ने अगर बराबर बेनिफिट देना है तो आप मस्ट टेट लाइन यूज़ करें और अगर एसेट ने डिविनिशिंग पेटरन पर फाइदा देना है तो आप मस्ट डबली डीवी मेथड यूज़ करें मैं कहरा हूँ कि चॉइस कहां अवेलेबल है चॉइस कहां कि पॉलीशी में चॉइस अवेलेबल है फाइफो या वेटेड अवरिज पॉलीशी है दोनों में से जो मरजी चला लें लेकिन एक दफाँ चूज़ कर ली तो इसको कैसे अप्लाई करना है कंसिस टेंटली अप्लाई करना है गर्वेर्वेर्मेंट ग्रांड record at fair value हकोमत ने आपको तोफे में टैंजबल दिया इसको fair value पर record कर लें या record at nominal amount record at nominal amount paid जो अपने nominal amount pay किया आप उसपर record कर लें यह दोनों चॉइस आपके पस से वेलेवल हैं ओके लेट्स दू एन एग्जाम्पल फर्स्ट तो लिखें वी कें चूज एनी अफ दा पॉलिसी हमारे पस चॉइस हैं कोई भी पॉलिसी चूज कर सकते हैं अच्छा अगर नुमेरिकल आजाए इसका गभर्मेंट गरांड का तो फिर तो दोनों में से कोई एक आप्शन लेके उसी तरह सॉल्फ कर देंगे हम लेकिन अगर थियोरी का सवाल आए कि डिसकेशन करो गभर्मेंट गरांड मिली है नुमेरिकल करने हैं तो फिर दोनों रस्टे पर चलना मुश्किल हो गा अन्लेस कि मार्क्स इतने जदा हों कि हमें लगे कि दोनों तरीके से चलके उसको दिखा दें government granted the entity an intangible asset we paid a nominal amount of rupees 2000 however the fair value of intangible is 50000 50,000 what is fair value 50000 what is nominal amount paid 2000 when choice available record at fair value or nominal amount दोनों को देखते हैं अच्छ दी एट फेर वेलियो एट नॉमिनल अमाउंट नॉमिनल अमाउंट में बताएं इंटेंजिबल ऐसे डेबिट कैश क्रेडिट कितने से दो हजार से और पहले साल के एंड पे अउटाइजिशन चार्ज करेंगे आप और लाइफ के इंटेंजिबल की? पांच साल तो कॉस को किस पे डिवाइड कर दू? कांच साल के उपर तो अंट्री क्या बन जेगी? अमॉटाइजिशन डेवेट कमोलेटेट अमॉटाइजिशन क्रेडिट जी दो हजार divided by 500 400 तो ये कौन सा method हो गया nominal amount दूसरी कौन से choice available है fair value fair value में के entry होगी और cash कितने से cash 2000 cash 2000 बाकि deferred income ये deferred grant क्या नाम रखते थे फिर वन में deferred grant deferred income जी बोले 48000 balancing 48000 अच्छा जी आप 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 डेबिट अकॉमुलेटेड अमॉर्टाइडेशन पचास अजार डिवाइड़ बाइ पांच दस अजार यह कौन चला गया एक्सपेंस में एसर एक्सपेंस में चला गया और इंकम डेफर कर दी थी या फोरण पी एडल में डाल दी ती इस में से पहले साल के एंड पे कितनी डेफर्ड इंकम को रियलाईज कर वा ले जो मैठेड इसके लिए यूज रहें वही मैठड इसके लिए यूज करें डेफर्ड इनकम डेवेट और पी एंडल या ग्राइस मिंत जो भी आप नाम रखें भस पींडल में डालना है इसको फर्यावाबります 9600, how profit will differ in both methods profit में, वो जो profit होता है total business का, उस पर क्या फरक पड़ेगा दोनों methods follow करने से no effect profit पर कोई effect नहीं बड़ेगा इसलिए कि हमने इदर खर्चा बुक की है 400 इदर खर्चा बुक की है 10,000 और income बुक की है 90 10,000 में से जब आप 9600 माइनस करेंगे तो 400 रुपे बच जाएंगे खर्चे में जा रहे हैं इदर overall profit पर impact नहीं है लेकिन line items तो change होंगे लेकिन overall profit पर को impact नहीं होगा इसका जो मर्जी method follow कर लें P&L will remain the same but line items में amortization different amounts पर नजर आएगी जल्दी कर लें और फिर जो वो अंग्रेजी लिखी वी है वो भी पढ़ लें पे 205 पे जो example के ओपर अंग्रेजी है जी क्रेशन पढ़ना कितने लोंगा सही ता हो पूछी है हुआ है हां जी वही किया था 30 माइनस 12 प्रोडियूस होने की यह कॉस्ट है टेस्टिंग कॉस्ट यह प्रोडियूस होने की कॉस्ट है कि इसको फिर आप तो खाले इस था लिखें सेंपल सोल्ड यह इसके अपर मैं डिस्केशन करूंगा जो यहाँ प्रोडियूस होता है कि बुर्ण हाँ यह पुराणी किता मैं यह पुरानी विखेंगे रूट है पुरानी किताब तो ले रहे हैं फिर तेख रहे हैं इंट्रेस किस तरह नहीं है जर्याब करीद लो बुख एक और तोर दो आए कि अ ही है यह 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 यहज़ार रहे हैं यह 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 ये कर दो एके रहे हैं क्या चीज? हाँ, जिरो पर रिकार्ड होगा. A government transfers or allocates intangible assets such as airport lending rights licenses to operate radio or television stations, import licenses, import करने का कोटा जाज़त थामा और rights to access other resources. An intangible may be acquired free of charge or for nominal consideration by way of government grant. IAS 20 allows the intangible assets and the grant to be recorded at farewell initially or at a nominal amount plus any expenditure that is directly attributable to preparing the asset. Nominal amount में कोई चीज प्लस भी करनी पड़ सकती है. That is directly attributable. हो सकते हैं कोई आप intangible आपको मिले, उसकी fair value हो 50,000 और आपको install करवाने पर 1000 रपे का खर्चा आ जाए. तो फिर आपने 50,000 रपे में 1000 fair value होगी उसमें भी add कर देने और अगर यह वला scenario हुआ तो उसमें भी आपने add कर देने. तो यह किसी सवाल में देख लेंगे, वो तरीका normal ही है कि आपने installation और बाकी सारी चीज़ें asset की cost में क्या करनी होती है, fees to register, क्या करनी होती है, asset की cost में add करनी होती है. ओके, exchange of assets आजे, exchange of assets इसी page पे है मेरे खाल से, इसी page पे है, यह notes में तो नहीं है न जो बांटे थे, नहीं किताब पे है, हाँ बस ठीक है, तस्वीर खेंच लें हितने सी की अगर खेंच नहीं है, है notes में, जो notes दिये हैं, उनमे page 205 है, four है, five नहीं है, unluckily, ठीक है, इसलिए कहा जाते है, book ले ले, यह किसी asset के पास बेटें जिसके पास book को, अच्छा जी, assets exchange होते हैं, उसमें एक चीज जा रही होती है और दूसरे चीज आ रही होती है, बड़ी बात पताई, जबरतस हो गया, अच्छा जी, हमारे पास से पैसे जा रहे हैं, और पुराना नोकिया 33 दस जा रहे हैं, और निया फोन हमारे पास आ रहे हैं, अब पुरानी जो चीज है, उसकी fair value है 130, हमने ज़्यदा रख ली गलती से, पुरानी चीज के fair value क्या है, इसको 13 रुपे कर देते हैं पुरानी की, पैसे ज़्यदा दे देते हैं, अच्छा, पुरानी चीज जा रही है, क्या जा रहा है, mobile, हो सकते है, बुक्स में इसकी कोई क्या आ रही हो, value, एक इसकी बुक्स में value आ रही होगी, और एक इसकी किस में value होगी, market में value होगी, तो जब भी पुरानी चीज हम बाजार से जो है, वो दे के नई चीज लेते हैं, तो तीन बाते हमारे सामने होती है, नमबर वन, पुरानी चीज की बाजार में कीमत क्या है, हमारी पुरानी चीज कीमत क्या है, 13, और हम क्या दे रहे हैं, पैसे, तो पैसे भी हमारे पास से जा रही है पुरानी चीज भी जा रही है और बदले में क्या Yeah अभी फिगर्स को अरे करके कुछ जर्नेल अंट्रि करने या बराबर करने के चकर में आ पढ़े इस चकर में आ पढ़ें वह लग भाट में करता हूं सभी मैं पुरानी चीज बाजार में लेके जाओंगा तो मुझे पुरानी चीज देनी पड़ेगी 13 रुपे वली मैंने चीज दे दी और मैंने जेब से निकालके पैसे दे दिये और मैंने कौन सी चीज ले ली नई चीज ले ली अब पेपर के अंदर जो सेनेरियो जाते हैं वो क्या आते हैं पेपर के अंदर जो सेनेरियो जाते हैं वो एक सेनेरियो ये आता है कि इफ फेर वेल्यू आफ बोथ ऐसेट्स फेर वेल्यू आफ बोथ ऐसेट्स एक सो पिटास एक सो बीस दोनों इफ फेर वेल्यू आफ बोथ ऐसेट्स और fair value of only old asset is given कभी कभी पेपर में इसकी भी fair value दी होगी और इसकी भी fair value दी होगी या इन दोनों की fair value की बजाए सिरफ जो चीज जा रही है उसकी क्या दी होगी? fair value ये दोनो scenarios different हैं लेकिन इनका treatment एक है तो option one बताएं पेपर में दोनों की fair value दे दे या पुराने की दे दे हमारा गुजारा चल जाएगा हमारा गुजारा चल जाएगा इन दोनो scenarios में अगर आपको याद हो cost कैसे निकलती है? इन दोनो scenarios में cost निकलती है 13, jama 120 नए की cost इस तरह निकलती है अब याद कर लें पका पका अगर पेपर में नए की fair value और पुराने की fair value दे दे या पेपर में सिर्फ किस की fair value दे और आपको कहें नए की क्या निकालो cost इन दोनों सूर्टों में आपने नए की fair value अगर given भी हो तो कहके ignore कर देनी है और आपने 13 जमा 120 पे निया asset record करना है यह option one हो गई if fair value of both is given और fair value of only old is given cost of new is equal to fair value of old 13 रुपे plus cash कई दफ़र minus भी करना पड़ते है cash अगर वो दीसरी चीज़ सस्ती हो यह line छोड़े दूसरा scenario क्या हो सकता है fair value of only यह पेपर में एक ऐसा सवाल आया जिसमें आपको सिरफ fair value किसकी available थी new की पुराने के fair value क्यों नी available थी क्योंके पुराना इतना redundant हो गया था पुराना इतना खराब हो गया था कि वह market के अंदर जिस भी दुकान पे आप जाएं और आप पुराने को लेके जाएं पुराने इसको लेके जाएं market में किसी को कहें कितने का लगाओगे वो कहते है भाई एगली दुकान पे चले जाएं फिर जाते हैं कितने का लगाओगे भाई एगली दुकान पे चले जाएं पिर आपने कैस से पंगानी लेना फिर आपने बस नए को किस फे रिकाड कर देने नए की fair value पर फिर आपने इस तरह सरकल लगा के नहीं करना फिर आपने बस नए की fair value देखनी है if fair value of only new asset is given तो cost of new asset is equal to fair value of new asset लेकिन अगर कभी मजबूरी में fair value of both assets is not given पुराने की fair value भी आपको पता नहीं चल रहीं क्योंकि पुराना बहुत redundant हो चुके है नई चीज़ आप खरीदने लगे हैं दुकांदर कहता है भाई जैंज ये माजार में नई चीज़ आई है मैं देखता हूँ आपको कितने की लगानी है किसी और दुकांदर से आपने जाके पुछा ये नई चीज़ उसने का भाई मेरे पास तो है ही नी फिर अगले से जाके पुछा उसने का नई चीज मेरे पास तो है ही नहीं तो नई चीज की भी fair value सवाल में available नहीं है, पुरानी की भी available नहीं है, here the BV will help you, at this point of time, the BV will help you, the BV of old, BV of old, नया तो भी खरीद है नहीं तो here the BV will help you, तो maybe BV is 8, maybe BV is 10, whatever it may be, तो मैं BV बोल रहा हूँ, विया नहीं बोल रहा, अच्छा, तो फिर 8 जमा 120, अच्छा, अब जबानी दरह याद कर लें एक दफ़ा, फिर BV वाली दुबारा बनाते हैं, अगर दोनों के fair value given है, तो cost बताएं, एक सो, एक सो, टोटल बताएं, 133, अगर तोनों के fair value given है, तो फिर नहीं के cost, 133, दूसरी बात, अगर सिर्फ, पुराने के fair value given है, और नहीं के fair value given, नहीं है, तो, 120 प्लस 13, अगर पुराने के fair value available, नहीं है, तो, 150, प्लस माइनस कुछ नहीं करना, और अगर, दोनों वो बाइल लिफ्ट ना कराएं, तो, BV will help you, BV, maybe BV is 8, 8, तो 8 प्लस 120, 128, ओके, चलें जब यह सवाल कर दें, cost बता दें, तीनों scenarios में, requirement में हमने तीन scenario रखे हैं, old answer की cost बताएं, old answer की cost बताएं, 200, old answer की come reduction, 80, old answer की BV, BV तुम side पे, अभी BV को मत, पर सेनेरियों देखते हैं, एक सेनेरियों आएं का जिसमें BV को भी lift करानी है, अभी BV side पे, other information, fair value of old asset is 130, fair value of new asset is, cash paid is 12, अच्छा जी, अब, scenario one, scenario one, अफ्दारी में ज्यादा नहीं खाया करना, scenario one, scenario one, assume करें, fair value of both asset is given, इसका मतलब है कि ये सारा data आपके सामने फेर पेपर में available है, assume करें, सारा data आपके सामने available है, अब ऐसी सूरत के अंदर आप मुझे बताएं, के नए की cost कैसे determine होगी, fair value of old asset plus cash paid, 12, अच्छा जी, new asset को आप debit करें, what is the fair value of old, what is cash paid, 12, what is total, 142, ये तो मैंने solution में निकाला हूँ है, लेकिन आप मुझे general entry भी करवा दें साथी, general entry दरा पूरी कर दें, पुराने asset को किताबों से निकालें, ये ये बहस मेरी खतम होगी, हमने जो सुबों से बहस कर रहे थे वो उसे ये वली थी, कि नए के cost कैसे निकालनी है, बाकी तो सवाल असान है, पुराने asset की cost, 200, पुराने की accumulated depreciation, 80, cash paid, 12, balancing figure, loss gain, चलेंजी नोट करें, पहले सेनेरियो की general entry, क्या क्या given था, पुराने की fair value और नए की दोनों given थी, हमने किसको गले लगाया, पुराने की fair value और cash, करेंजी और हैंजी और है बाकी कैसे बारे नहांएजी कारेश्य gibi और बारफे और रेकीप्ट, इसके अरेंदारी की धynnойд है, भाटे पूराने जले 書े बगा़खने लिएए़ोार ठावेश्धने, और रेम देढ़ब ऑा51 हैंजस्त बार भाम, पुराने की कि घरवले क्या समझे थे क्रिकेट खिलने जा रहे हैं कि यह की ना गया उनको पढ़ने जा रहे हूं अगले की इंट्री कर दें अगले सेनेरियो की कि अगले के अगले कुछ इस अगल रहे हैं है अगला करें कि अगले के अगले किसने लास्स पता है क्लास के बाद मिलें इतनी देर से बैटे हुए चुप सारे बैठे हुए आप से यह अमीद नहीं थी मुझे आपने अमीदों पेज टू और फेर दिया पी एंडल बैलंसिंग क्लासिया जूवा है क्लासिया उुषले वχा стен. Okay, अगलासियु यह पेज पेर डाली क्लासिया ह्पारियो। तो Вँर वẫnपने, क्लासियु यह, if fairness जिवन गलासिया। अब एक चीज देखें जो मैं करने लगाऊं इसका मतलब है कि आपको क्या गिवन नहीं है ओल्ड की फेर वेल्यू अब जरा सेनेरियो टू को पढ़ें कि फेर वेल्यू आफ उनली नियू इस गिवन तो वट ड़ ड़ जिवन अब मैंने चुपाई इस लिए कि पेपर में आपको दी नहीं होगी अब आप ये डेटा देखके बताएं बहालते मजबूरी किसकी फेर वेल्यू पे गुजारा चला लें आइडियल सरकम्स्टांस ये पुराने के फेर वेल्यू अवेलेबल हो लेकिन नहीं है तो फिर गुजारा किस पे चला लें नहीं कि लेकिन आप इसमें कैश वाला पंगा नहीं डालना आप बस देट सो को अठाएं और देट सो को अठाके पुतर इदरा ये बन फिफ्टी बास आज इस लिख दिया पुराने की कास्ट पुराने की काम्रेबशन 80 कैश 12 18 गें सर गें नहीं गें सर गें सर लोग सर बैलेंस चीट सर पेंडल ग्यारां बजे गें थे मस्जित में तराफी पढ़ने साड़े ग्यारां अब तर नहीं ग्यारां वजे शुरू कर दी सवाब बारां तक खतम होगी थे आप किस टाम गए थे अच्छा चलें आगे सेनेरियो थ्री सेनेरियो थ्री दीपने जी भीव किर बीविल हग यो इंशाढला इफ फिर वेल्य फोथ ऐसरे सिस्ट गिवर्वड थे बीव फोल्ड एंग नेया तो भी आयए पास बीवी ओफोल्ड विल हल ओके अब फिर वेलियो बोथ ऐसेट से नाट गिवन इसका मतलब है तू भी ना है और तू भी ना है यह दोनों नहीं है अब नए ऐसेट को रिकार्ड करना है बीवी ओफोल्ड ऐसेट या प्लस माइनस कैश हां जी यहां पर प्लस माइनस कैश भी इन्वाल्व होगा तो कॉस्ट अफ नुए अशेट इस इकल टू बीवी ओफोल्ड प्लस माइनस तो कैश इदर भी इन्वाल्व होने है अच्छ जी बीवी कितनी है प्लस कैश 12 132 जी पुराने एसेट की कॉस्ट दो सो कैश ऐसे सुरत में बुक वेल्यू भी आपने रिकॉर्ड किये तो कोई गेन लॉस नहीं आएगा अब क्लिप दुबारा शुरू करो अगला अब दुबारा शुरू करो अब कर दो कितनी है